Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग बेस्ट एंट्री Chart Analysis का 52 एपिसोड शूट करने वाले हैं, ठीक है। फिफ्टी सेकेंड एपिसोड हम लोग शूट करने वाले हैं, तो 51 एपिसोड्स ऑलरेडी हो चुके हैं। मोस्ट लव्ड सीरीज़ है इस चैनल की, तो अगर आप इस चैनल पे नहीं हो तो ये सीरीज़ आपको ज़रूर देखनी चाहिए। प्लेलिस्ट में जाइए, बेस्ट एंट्री Chart Analysis यहाँ पे आपको दिख जाए दिख जाएगा, 50 प्लस वीडियोज़ है, ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो इस सीरीज़ में एक्चुअल में हम लोग डिस्कस क्या करते हैं कि आज की बेस्ट एंट्री कहाँ हो सकती है, ठीक है। और पूरा Chart Analysis सेम स्ट्रैटेजी को यूज़ कर करके हमको किस तरह से अपने एक्यूरेसी को बढ़ाना है, ये तो आपने सुना ही होगा, राइट। तो 50 प्लस एपिसोड्स में आपको सेम फिबोनाची लेवल दिखेगी, आपको सेम टाइप का एनालिसिस दिखेगा, आपको सेम सेटअप दिखेगा, आपको प्रॉपर लॉजिक पता चल जाएगा कि हाँ किस तरह से मार्केट को एनालाइज करना है, ठीक है। तो आज हम लोग अभी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमको देखते हैं कि आज का ये जो मूव था इसको कैसे एनालाइज करना था, एंट्री कहाँ पे ले सकते थे और सबसे इंपॉर्टेंट चार्ट के बिहेवियर को कैसे समझ सकते थे, ठीक है। तो सबसे पहले हमको क्या देखते हैं, यहाँ से एक रैली चालू होती है और एक मेजर रिट्रेसमेंट सबसे पहले मार्केट कहाँ पे लेता है। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये एक वीडियो पहले ही सेम कंसेप्ट मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। Chart reading based on strength on strength and weakness part two, अगर ये वाली वीडियो देखोगे तो सेम कंसेप्ट एग्जैक्टली यहाँ पे आज कॉपी पेस्ट रिपीट हो चुका है, ठीक है, मार्केट में। तो वो देखते हैं हम लोग। यहाँ से मार्केट ने एक रैली ली बड़ी, एक आप बोल सकते हो कि यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट इसने किया, ठीक है। एक मेजर रिट्रेसमेंट सबसे पहली इस तरह की होगी, सेकंड इस तरह की होगी, थर्ड में आप देख रहे हो एंगल यहाँ पे इसका क्या है, एंगल चेंज होता जा रहा है, ठीक है। पहले बड़ी थी, फिर थोड़ी छोटी हो गई, फिर और भी छोटी हो गई, और फाइनली किस कौन मूव करेगा, अगर सेलर्स इस तरह से वीक होते रहेंगे तो कौन टेक ओवर करेगा, ऑब्वियसली बायर्स टेक ओवर करेंगे, ठीक है। ये तो हो गया एक बड़े पिक्चर पे कि ट्रेंड अप ट्रेंड है, हमको ट्रेंड के साथ रहना है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे हुआ क्या। अगर आप पास्ट में जाते हो, पीछे जाते हो, तो यहाँ पे कोई भी आप बोल सकते हो कि मेजर यहाँ पे रेजिस्टेंस ऑलरेडी नहीं है चार्ट में, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, सुबह आते ही यहाँ पे खुद ने एक रेजिस्टेंस उसने क्रिएट किया है, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस जब मार्केट क्रिएट करेगा कि हाँ यहाँ से मार्केट नीचे आ गया, तो इसने इसको अगर नीचे जाना होता तो ये क्या करता, यहीं से चला जाता, राइट। इसने स्विंग भी ब्रेक कर दिया था, इस तरह का लोअर लो भी लगा दिया था, राइट। ये आपको दिख रहा होगा, एम पैटर्न इसने बना दिया था। अगर मैं आपको लोअर टाइम फ्रेम्स में बता दूं तो इसने क्लियरली एक एम पैटर्न बना दिया था। ये देखिए M pattern, right. M pattern देख के लोग कहाँ पे जाते हैं, सेल साइड जाते हैं। लाइक जो मोस्ट रिटेलर्स है उन्होंने एम पैटर्न डब्ल्यू पैटर्न यही सीखा हुआ है, और इस तरह से स्विंग ब्रेक अगर उनको मिलता है तो एम पैटर्न पे वो लोग सेल साइड जाएंगे, ठीक है। तो एक बार रेजिस्टेंस क्रिएट करने के बाद फिर से मार्केट सेम लेवल पे आता है वापस से, मतलब नीचे से रिकवर करके फिर से सेम लेवल पे मार्केट क्या बता रहा है, हाँ ये बहुत वैलिड रेजिस्टेंस है, राइट। तो ये रेजिस्टेंस को बार बार इंपॉर्टेंस यहाँ पे दिखाया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि असलियत में जब भी मार्केट को नीचे जाना होता है, ऊपर जाना होता है, तो वो इस तरह से आप लोगों को प्रॉपरली क्लियर सेटअप बता के नहीं जाने वाला, ठीक है। तो सबसे पहले रेजिस्टेंस, फिर रेजिस्टेंस, फिर रेजिस्टेंस। अब रेजिस्टेंस के बिहेवियर को अगर हम लोग एनालाइज करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक मार्केट आ गया, सेकेंड टाइम यहाँ से यहाँ तक आ गया, फिर थर्ड टाइम इतना ही आया और उसके बाद पूरी तरह से मार्केट साइडवेज हो गया। तो मैंने आपको क्या बोला हुआ है, क्या सिखाया हुआ है 600 प्लस वीडियोस में कि मार्केट क्या इस तरह से नीचे जाता है क्या, सबसे पहली चीज़, ठीक है। इस तरह से बिल्कुल भी मार्केट जो है नीचे नहीं जाता। तो पहले इतने सेलर्स आ गए, फिर रेजिस्टेंस पे इतने सेलर्स आ गए, फिर रेजिस्टेंस पे इतने सेलर्स आ गए और बाद में मार्केट ने इस तरह से हॉल्ट करके कौन टेक ओवर करेगा जब इस तरह से जो सेलर्स है वो वीक रहेंगे, ठीक है। अब फिबोनाची लेवल की हम लोग बात कर रहे थे, ठीक है। ये तो हमने देख लिया कि सेम लेवल पे रेजिस्टेंस पे सेलर्स को इन्वाइट कर रहा था और उसके बाद सेम मतलब हायर लेवल से ही मार्केट ने जो सेलर्स यहाँ पे इन्वाइट किए थे उनके स्टॉप लॉसेस हिट कर दिए, क्योंकि मार्केट किस पे चलता है, स्टॉप लॉसेस हिट करने पे। तो स्टॉप लॉस हिट करने के लिए पहले उसको स्टॉप लॉसेस क्रिएट करने पड़ेंगे। स्टॉप लॉसेस क्रिएट कैसे करेंगे, इस तरह के सेटअप बताएंगे, रेजिस्टेंस है, फिर रेजिस्टेंस है, फिर रेजिस्टेंस, तो सब के स्टॉप लॉसेस यहाँ पे लगे होंगे, राइट। कुछ थोड़ा सा ऊपर लगा देंगे, कोई नज़दीक लगा देंगे और फिर उनको हिट करते करते मार्केट ऊपर चला जाता है, ठीक है। अब हम लोग फिबोनाची लेवल की बात करेंगे। मैंने आपको हमेशा क्या बताया, जब मार्केट को ट्रेंडिंग होना होगा तो मार्केट कौन से लेवल को रिस्पेक्ट करना चाहिए या फिर कौन से लेवल के ऊपर से ऊपर ही जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली डे लो से डे हाई तक यहाँ तक के फिबोनाची लेवल लगा लूँगा। तो हमको क्या दिखता है एग्जैक्टली, अगर मैं आपको फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर बताता हूँ तो जो कैंडल है वो कभी भी 38% के नीचे क्लोजिंग भी दे, नहीं दे पाई, ठीक है। यहाँ से मार्केट ऊपर आता है, एग्जैक्टली 38% से वापस से मार्केट घूम जाता है और 38% के ऊपर ही अपना जो भी है करता है। तो इससे हमको क्या पता चलता है, मैंने आपको क्या बोला हुआ, अगर मार्केट को वीक होना होगा, मार्केट को अगर जो बायर्स है उनको एब्जॉर्ब करना होगा तो उसको 50% के नीचे आके यहाँ पे ट्रैवल करना पड़ेगा, राइट। मतलब मार्केट ऊपर तो गया था लेकिन फिर से नीचे आ गया, तो इससे हम लोग क्या पता पता करेंगे कि जो मार्केट है वो वीक हो चुका है, जो बायर्स है वो एब्जॉर्ब हो चुके हैं, ठीक है। लेकिन अगर मार्केट को एक ट्रेंड को कंटिन्यू करना है तो मार्केट बहुत ज़्यादा ट्राई करेगा कि वो 38% को ही रिस्पेक्ट करे या फिर 38% के ऊपर ही अपने ट्रैप्स क्रिएट करे और फिर इस तरह से चले जाए, ठीक है। ट्रैप्स क्रिएट करेगा तभी यहाँ पे लोगों के एसएल हिट होंगे, ठीक है। एसएल हिट होंगे तभी मार्केट जो है उनके मतलब उनके एसएल की मदद से और भी ऊपर जाएगा, ठीक है। फ्रेश बायर्स का रोल अगर फिफ्टी परसेंट होता है, अगर आप ऑपरेटर्स की बात करोगे वो थोड़ा सा डीप कंसेप्ट है, वो मैं जो स्टूडेंट्स है उनके साथ डिटेल में डिस्कस करता हूँ। लेकिन अभी मैं आपको एक सिंपल शॉर्ट में बता देता हूँ कि जब भी मार्केट को ऊपर जाना है तो ऑपरेटर्स के साथ साथ जो एसएल होते हैं रिटेलर्स के ऑपोजिट डायरेक्शन में, रिटेलर्स को सेल साइड भेजेंगे और उनके एसएल जो बाय ऑर्डर्स बनते हैं उसके मदद से ही मार्केट ऊपर जाता है, ठीक है। तो 50% रोल मार्केट को मूव करने में रिटेलर्स करते हैं, लेकिन एसएल देके, ठीक है, स्टॉप लॉसेस हिट करवा के, तो ये आपको पता चलना चाहिए, ठीक है। तो बेस्ट एंट्री कहाँ पे आप लोग कर सकते थे, मार्केट यहाँ पे आ गया, ऊपर चला गया, फिर नीचे रेजिस्टेंस पे यहाँ पे इन्वाइट किया, फिर जब ये इस तरह से स्लो मोमेंटम कर रहा था तो आप इस जोन में कहीं पे भी अगर एंट्री ले लेते ये सोच के कि अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों के एसएल पड़े, मार्केट यहाँ पे हिट कर देता, मतलब हिट कर सकता है, तो यहाँ पे किसी भी जोन में आप लोग यहाँ पे अगर एंट्री लेते हैं तो मार्केट ऊपर चलता। अब और एक मैं आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलता हूँ जो कि मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर, कर चुका हूँ ऑलरेडी।
क्या मार्केट को जब ऊपर जाना है या फिर सपोर्ट से घूमना है तो क्या मार्केट ने इस सपोर्ट को टच किया है? आपको दिख रहा होगा ये एक सपोर्ट है, राइट। जब मार्केट को नहीं जाना होता तब आएगा सपोर्ट पे आप लोगों को इस तरह से बताएगा और फिर आप लोगों को ट्रैप करेगा। लेकिन आज जब इसको ऊपर जाना था, क्या ये सपोर्ट पे आया है क्या? क्या हमको दिख रहा है इसने सपोर्ट को टच किया? बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, असली रेजिस्टेंस के पहले ही घूम जाएगा, असली सपोर्ट के पहले ही घूम जाएगा। लेकिन जब इसको नीचे जाना होगा सपोर्ट पे आएगा, एग्जैक्ट सपोर्ट पे आके आप लोगों को इस तरह से ट्रैप करेगा, डब्ल्यू बताएगा, इनवर्स हेड एंड शोल्डर्स बताएगा और फिर इस तरह से ट्रैप कर देगा। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई है। पॉइंट्स क्या कहते हैं मैं आपको बता देता हूँ एक बार फिर से, ठीक है। ट्रेंड अप ट्रेंड है, मेजर रिट्रेसमेंट, फिर थोड़ी सी कम रिट्रेसमेंट, फिर इसका एंगल भी क्या है हो गया, ऊपर हो गया, यानी कि साइडवेज की तरफ हो गया। क्या इसने इस तरह की रिट्रेसमेंट ली है क्या? नहीं, ये एंगल धीरे धीरे इस तरह से हो गया, पहले ऐसा था, फिर ऐसा था, फिर ऐसा हो गया, राइट। एंगल ऊपर की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो ये हो गया अपने कंफर्मेशन की ट्रेंड अप ट्रेंड है, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड है। सेकंड कंफर्मेशन क्या है कि मार्केट जो है फिबोनाची लेवल के 38% के ऊपर ही चल रहा है। यहाँ पे आपको दिख रहा हो 38% के ऊपर ही मार्केट जो भी कर रहा है कर रहा है। और इसने जो रेजिस्टेंस आज क्रिएट किया है, यहाँ से क्रिएट तो कर दिया, फिर से सेम लेवल पे आके रेड कैंडल बता रहा है, फिर से सेम लेवल पे आके रेड कैंडल बता रहा है। तो ये अपने को शो करता है या फिर ये अपने को बताता है कि हाँ, इसने जानबूझ के बताया जा रहा है रेजिस्टेंस पे यहाँ पे सेलर्स आए और उनके एसएल मार्केट हिट कर सकते हैं, ठीक है। अब बिहेवियर की बात अगर करेंगे तो बिहेवियर अपने को क्या दिखता है मार्केट का, इस तरह से मार्केट साइडवेज होके नहीं जाता है। तो क्या ये सबको टाइम दे रहा है क्या? हाँ, रेड कैंडल बन चुकी है रेजिस्टेंस पे, सब लोग सेल कर दो, बहुत अच्छे से टाइम दे रहे हैं ना सभी को। क्यों टाइम दे रहे हैं? क्योंकि इसको इन्वाइट करना होता है। जैसे ही आप लोग सब लोग यहाँ पे उसको जितना चाहिए उतने लोग यहाँ पे एंटर कर लेते हैं, लोग ऊपर स्टॉप लॉस लगा लेते हैं और फिर मार्केट अपने ओरिजिनल मोमेंट को कंटिन्यू करता है, ठीक है। आई होप आप समझ चुके हो किस तरह से एनालिसिस होता है। इसी टाइप की सीरीज़ या फिर इसी टाइप की वीडियोस देखनी है तो प्लेलिस्ट में चले जाइए या फिर अपने पूरे चैनल पे आपको इसी तरह के प्रैक्टिकल नॉलेजेबल वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक है, ओरिजिनल वाला टेलीग्राम चैनल ही ज्वाइन करना, क्योंकि जो फॉरेक्स वाले वो मेरे नहीं है, ठीक है। Thank you so much for watching this video guys, see you in the next video, thank you.